हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपके अपने परिवार पीएम टेक साइंस में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा वीडियो PGCIL के प्रीवियस पेपर को सॉल्व कराएंगे, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आपको जिस क्वेश्चन में अगर प्रॉब्लम होगा आप उस क्वेश्चन को क्वेश्चन के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस पेपर का पहला क्वेश्चन दिया है कि विद्युत से लगी आग का शमन, ठीक है, शमन केवल खाली स्पेस, ये स्पेस दिया है यहाँ पर कि द्वारा ही करना चाहिए। जैसे विद्युत से जो लगने वाली आग है और शमन जो है आपका ये अग्निशामक, अग्निशामक कई प्रकार के होते हैं, अग्निशामक कई प्रकार के होते हैं, लेकिन जो विद्युत से लगने वाली आगे हैं, आग है, उसको बुझाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लौह प्रकार, लौह प्रकार के गतिशील उपकरणों, जो भी मतलब डायनामिक डिवाइसें हैं, का प्रयोग करने के लिए किया जाता है। लौह प्रकार के लिए केवल एसी और किसमें, डीसी दोनों की आपूर्ति में, एसी और डीसी दोनों की आपूर्ति के लिए लौह प्रकार की गतिशील उपकरणों का उपयोग किया जाता है। यानी प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा डायरेक्ट दोनों के लिए आपूर्ति के लिए प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया है कि एक संवाहक, एक संवाहक यानी कंडक्टर का गुण जो इसके माध्यम से धारा प्रवाह का विरोध करता है, तो धारा प्रवाह का विरोध कौन करता है? प्रतिरोध। धारा प्रवाह का विरोध कौन करता है? प्रतिरोध। या इसको दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि वह एलिमेंट जो विद्युत धारा के प्रवाह का विरोध करता है प्रतिरोध कहलाता है। और यहाँ पर प्रतिरोध का सिंबल क्या होता है, इसका मात्रक क्या होता है? मात्रक होता है यूनिट, मात्रक होता है ओम। क्या होता है ये? ओम। मात्रक होता है ओम। वोल्टेज मात्रक क्या होता है? वोल्टेज का वोल्ट। प्रवाहकत्व का मतलब क्या है? देखिए प्रवाहकत्व का मतलब होता है कि चालन से संबंधित है। प्रवाहकत्व का मतलब क्या होता है? चालन से संबंधित है, जिसके जरिए पदार्थों का स्पर्श से ऊष्मा का प्रवाह होता है, उसको कहते हैं प्रवाहकत्व। और धारा, करंट, इसका मात्रा क्या होता है? एम्पियर। धारा का मात्रा क्या होता है? एम्पियर। या आई बराबर होता है आवेश के प्रवाह दर को धारा कहते हैं, इसलिए आप कूलाम प्रति सेकंड भी कह सकते हैं। इसका मात्रा कूलाम प्रति सेकंड भी हो सकता है, उसी को हम लोग एम्पियर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 एचपी मतलब 10 हॉर्स पावर की शक्ति वाली एक इंडक्शन मोटर के लिए प्रारंभक, प्रारंभक मतलब यानी स्टार्टिंग करने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? ठीक है, तो यहाँ पर स्टार डेल्टा स्टार्टर कौन सा किया जाता है? Star star delta starter, star delta starter. देखिए अगर आपका 5 एचपी तक है तो वह ड्यूल डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर से स्टार्ट किया जाता है, और 5 से अगर ज़्यादा होगा, 5 से अगर ज़्यादा होगा 10 तक, तो यह स्टार डेल्टा से ही स्टार्ट किया जाता है। ठीक है, जनरली आप साढ़े सात के भी जो एचपी के जो भी होते हैं मोटर, उनको भी हम लोग डायरेक्ट ऑनलाइन से स्टार्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है ना कि आपको पॉइंट के हिसाब से देखना है कि क्या-क्या आपके पॉइंट जैसे दिए हैं। ठीक, और जैसे ऑटो ट्रांसफार्मर हो गया, ऑटो ट्रांसफार्मर जो हो जाता है वह टेन से ऊपर मतलब पंद्रह बीस पच्चीस जो एचपी के मोटरें होती हैं उनको चलाने के लिए ट्रांसफार्मर का, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का उपयोग किया जाता है। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी ये पॉइंट दिए हुए हैं इनके हिसाब से आपको एग्जैक्ट वैल्यू के पॉइंट ही याद रखने चाहिए। ठीक है, किसी किसी किताब में पाँच से पंद्रह दिया होगा, किसी में दस दिया होगा। ठीक है, तो इसको एग्जैक्ट वैल्यू अच्छी किताब से ही पढ़ना चाहिए। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि दस हॉर्स पावर के लिए क्या होना चाहिए, स्टार डेल्टा स्टार्टर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है यहाँ पर कि किसी लोड के बंद करने पर चिंगारी उत्पन्न होती है क्योंकि परिपथ में उच्च क्या होता है। जैसे किसी कोई लोड है, लोड को आप बंद कर रहे हैं, बंद करने के दौरान अगर उसमें चिंगारी या स्पार्क होता है तो उसमें क्या ज़्यादा होगा, इंडक्टेंस का मान। किसका ज़्यादा होगा, इंडक्टेंस, प्रेरकत्व का मान क्या होगा, ज़्यादा। प्रेरकत्व का मान क्या होगा, ज़्यादा। सिंबल क्या होता है इसका, और इसको व्यक्त किससे करते हैं, एल से। मात्रक क्या होता है, हेनरी। मात्रक क्या होता है, हेनरी। धारिता क्या होता है आपका, कैपेसिटेंस। धारिता कैपेसिटेंस, सिंबल आपका सी से व्यक्त करते हैं। मात्रक इसका क्या हो जाएगा, मात्रक क्या होगा, फैरेड। मात्रक क्या होगा, फैरेड। यहाँ पर एक एक माइक्रोफैरेड बराबर दस का पावर माइनस सिक्स फैरेड होता है और एक पीको फैरेड बराबर दस का पावर माइनस बारह फैरेड होता है। और प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम। प्रतिबाधा क्या होता है? प्रतिबाधा का भी मात्रक ओम होता है और इसको व्यक्त करते हैं किससे? जेड से। ठीक है, इंग्लिश में इसको इंपीडेंस कहते हैं, इंपीडेंस। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमिगत भूमिगत नलियों न, भूमिगत नलिकाओं में तार लगाने मतलब कंड्यूट पाइप वायरिंग का दूसरा नाम क्या है? डक्ट वायरिंग या कंसील्ड वायरिंग, डक्ट वायरिंग या कंसील्ड वायरिंग। ठीक है, वायरिंग के क्वेश्चन इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि यहाँ पर एक सी आर ओ किसके लिए? सी आर ओ के लिए स्क्रीन में 10 मिली सेकेंड टाइम कितना दिया है? 10 मिली सेकेंड के स्विंग के साथ अनुमानित दर का आवृत्ति मतलब ट्रूथ फ्रिक्वेंसी क्या होगी? ठीक है, तो सॉ टूथ फ्रिक्वेंसी आपको बताना है। तो फ्रिक्वेंसी का सूत्र होता है एफ बराबर वन अपन में टी, या टी बराबर आप एन एफ वन अपान में एफ भी लिखते हैं। ठीक है, टी के लिए समय होता है, आवर्त काल के लिए होता है सेकेंड, और आवृत्ति का मात्रा क्या होता है? हर्ट्ज। यहाँ पर जब निकालेंगे तो यहाँ पर कितना दिया? 10 मिली सेकेंड। इसको हम बदल देंगे 10 को, और मिली का मतलब 10 का पावर थ्री सेकेंड, ये कितना हो जाएगा? 10 का पावर माइनस दो सेकेंड, जीरो से ये माइनस तीन है। यहाँ पर जब मान रखेंगे तो एक बटा में कितना हो जाएगा? 10 का पावर माइनस दो, कितना हो जाएगा? 10 का पावर माइनस दो सेकेंड। 10 का पावर माइनस दो ऊपर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा? 10 का पावर प्लस दो हो जाएगा। और ये अब ये आपका किसमें प्रति सेकेंड, अब ये हो जाएगा आपका हर्ट्स में, और इसको हम 100 हर्ट्स लिख सकते हैं। तो ऑप्शन कौन सा होगा? तीसरा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि एम्पियर मीटर और वोल्ट मीटर की सीमा के विस्तार के लिए प्रतिरोध को एम्पियर मीटर और वोल्ट मीटर को संयोजित किया जाता है। देखिए इसको ध्यान से समझिए किस तरह से संयोजित किया जाता है। तो एमीटर और वोल्ट मीटर की सीमा के विस्तार के लिए प्रतिरोध को किस तरह से संयोजित किया जाता है। पहला चीज की इसको वोल्ट मीटर के बारे में समझेंगे। वोल्ट मीटर क्या होता है, वोल्ट मीटर, और दूसरा आप समझेंगे हम लोग एमीटर कैसे संयोजित किया जाता है, इसको पहले देखेंगे और उसके बाद किस क्रम में प्रतिरोध को संयोजित करके उसकी सीमा का विस्तार करेंगे। तो देखिए वोल्टमीटर आपका विभव वोल्टेज मापने के लिए किया जाता है और एमीटर आपका करंट मापने के लिए किया जाता है। वोल्टमीटर का आदर्श रूप से प्रतिरोध क्या होता है? आदर्श रूप से प्रतिरोध जो होता है वो अनंत होता है। वोल्टमीटर का प्रतिरोध मैक्सिमम होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा। और प्रैक्टिकल रूप से क्या होगा? प्रयोगात्मक रूप से मतलब प्रैक्टिकल, क्योंकि आदर्श रूप तो आपका किसी न किसी अगर मटेरियल का वोल्ट मीटर बना है तो उसका प्रतिरोध अनंत नहीं होगा, लेकिन मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा रखते हैं और प्रैक्टिकली क्या होगा, अधिकतम, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रतिरोध रखा जाता है, ठीक। और इसको किस क्रम में जोड़ते हैं, तो इसको समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, समांतर क्रम में वोल्टमीटर को संयोजित किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर एमीटर क्या है, तो एमीटर का जो आदर्श आदर्श रूप से जो इसका प्रतिरोध होता है वह क्या होता है, जीरो। लेकिन प्रैक्टिकली रूप से क्या होगा कि जब किसी मटेरियल का आप इंस्ट्रूमेंट बनाए हैं तो उसका प्रतिरोध कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। तो इसलिए इसको हम लोग कहते हैं कि प्रतिरोध क्या करना चाहिए, कम से कम रखना चाहिए, कम से कम होना। अगर मान लीजिए कि प्रतिरोध बढ़ा दे और इसका प्रतिरोध घटा दे तो क्या होगा, इनके मेजरमेंट मापन में क्या आ जाएगा, एरर हो जाएगा, ठीक है। एरर यानी एग्जैक्ट माप माप नहीं बताएगा, वो त्रुटि आ जाएगा। तो यहाँ पर और इसको किस क्रम में जोड़ा जाता है, इसको जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। ये क्वेश्चन कहने का मतलब ये मान लीजिए कि अगर इसको याद रखते हैं तो इससे रिलेटेड पॉइंट पूछता है तो आपको याद रखना है। इनका कहने का मतलब है कि प्रतिरोध को अगर वोल्टमीटर एमीटर का विस्तार करना है तो किस क्रम में जोड़ें, वोल्टमीटर और एमीटर का विस्तार करना है तो प्रतिरोध को किस क्रम में जोड़ें। देखिए एमीटर का, एम्पियर मीटर का अगर विस्तार करना है तो आपको प्रतिरोध को पैरेलल में जोड़ना पड़ेगा, ठीक है, पैरेलल में जोड़ना पड़ेगा। और वोल्टमीटर के लिए किसमें जोड़ना पड़ेगा, सीरीज में। वोल्टमीटर के लिए किसमें जोड़ना पड़ेगा, सीरीज में। ये आपका सर्किट का संयोजन है, ना कि इसमें प्रतिरोध का, समझ रहे हैं ना, ये आपका सर्किट का संयोजन है, ये उसके हम एक क्रॉस लगाएंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा होगा, समांतर और सीरीज पैरेलल, या मतलब ऑप्शन नंबर चार सही होगा। नेक्स्ट, एक चुंबकीय परिपथ में चुंबकीय क्षमता का मापन के रूप में किया जाता है, चुंबकीय क्षमता का मापन किया जाता है एमएमएफ के रूप में, एमएमएफ के रूप में, ठीक है। Magnetic, magnetic, magnetive motive, magnetive motive force, magnetive motive force, चुंबकीय वाहक बल, चुंबकीय वाहक, चुंबकीय वाहक बल, वाहक बल, ठीक है। ऑप्शन कौन सा होगा, फेरेड किसका मात्रक होता है, कैपेसिटर का, हेनरी मात्रक होता है इंडक्टर का, और कूलाम किसका मात्रक होता है, चार्ज का। नेक्स्ट क्वेश्चन, 132 केवी संचरण लाइन में किस प्रकार के रोधन का उपयोग किया जाता है? रोधन मतलब क्या, आपका इंसुलेटर, इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। लेकिन इसको ध्यान से सुन लीजिए, देखिए 132 केबी में आपका किया जाता है सस्पेंशन का, किसका किया जाता है? सस्पेंशन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है, सस्पेंशन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। और यह इसका एक इंसुलेटर 11 केवी वोल्टेज को मेजर करता है। नेक्स्ट, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया ना कि डिस्क प्रकार के इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है, ठीक है, सही है, ये भी सही है। लेकिन 132, 220 केवीए, 220 केवी, 400 केवी, 765 केवी, सब में आपके सस्पेंशन इंसुलेटर उपयोग किया जाता है। डिस्क इंसुलेटर वहां पर उपयोग किया जाता है जहां पर जैसे आपका नॉर्मल भाषा में, सिंपल भाषा में जम्फर या फ्यूज जहां पर या लाइन एंडिंग होता है, जैसे पोल पर, पोल पर मान लीजिए कि यहाँ पर डिस्क इंसुलेटर लगा दें हम, इसके आगे लाइट नहीं ले जाना है, ठीक है, तो यहाँ पर डिस्क इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। लेकिन इसमें दिया है डिस्क इंसुलेटर, ठीक है। पिन इंसुलेटर, जैसे पिन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है आपका जनरली 11 केवी पे, 33 केवी पर भी इसका उपयोग करते हैं, छियासठ केवी पर भी इसका उपयोग करते हैं। लेकिन अगर आपको 33 केवी आंसर दिया है तो 33 केवी पर ही लगाना है। और पिन इंसुलेटर का उपयोग सीधे स्ट्रेट लाइन, सीधा अगर लाइन खींचना है वहीं पर पिन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है, क्योंकि पिन इंसुलेटर आपका, पिन इंसुलेटर बीच में यहाँ पर कंडक्टर रखने के लिए बना होता है, ठीक है। साइकिल इंसुलेटर जहां पर लाइनों को टर्न कराना है, टर्न जहां कराया जाता है वहां पर साइकिल इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आइए अब आगे देखते हैं। अस्थायी चुंबक गतिशील कुंडली, ठीक है, परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल, ठीक है, permanent P M M C, P M M C उपकरणों का प्रयोग केवल आपूर्ति के साथ किया जाता है। तो किसके साथ किया जाता है? डीसी के साथ, ठीक है, किसके साथ किया जाता है? डीसी के साथ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन वाली आपूर्ति के लिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। तीन आपूर्ति को किसकी सहायता से प्रवस्थाओं वाली आपूर्ति में परिवर्तित किया जाता है? तो यहाँ पर स्कॉट कनेक्शन, किसमें किया जाता है? स्कॉट कनेक्शन के द्वारा उसको थ्री फेज वाली को बदला जाता है दो फेज में, ठीक है, दो फेज में बदला जाता है। यहाँ पर स्टार डेल्टा संयोजन दिया है, देखिए आपके जो ट्रांसफार्मर होते हैं वो तो आपके दोनों होते हैं, डेल्टा टू डेल्टा होते हैं, स्टार टू डेल्टा होते हैं और डेल्टा से स्टार भी होते हैं, ठीक है। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में आप डेल्टा से स्टार में ज़्यादा उपयोग किया जाता है और ट्रांसमिशन सिस्टम में डेल्टा टू डेल्टा का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट, भूमि रिसाव अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर को भी कहा जाता है, मतलब किसको कहा जाता है? तो रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर, इसको शॉर्टकट में बोलते हैं आर सी सी बी। आर इसके बारे में आप लोग जानते होंगे, residual residual current circuit breaker R C C B, ठीक है, आर सी सी बी। और एक होता है आपका E L C B, E L C B, M C B और M C C B, M C B miniature circuit breaker, earth leakage circuit breaker. वैसे ही आपका आर सी सी बी है, एम सी सी बी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा? अवशेष धारा परिपथ वियोजक। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है ना कि अब केंद्रीय स्विच अधिकतम गति पर वियोजित होता है। वियोजित का मतलब होता है कि वह गति, मतलब जिस पर अब अब केंद्रीय स्विच सेंट्री सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीफ्यूगल स्विच, जैसे देखिए ये आपके लगे होते हैं, जैसे टू एच पी के मोटर हो गए, one H P two H P में आपका सेंट्रीफ्यूगल स्विच जो होता है वो लगा होता है। लेकिन सेंट्रीफ्यूगल अब उसमें जैसे कि दो वाइंडिंग होता है, एक होता है आपका स्टार्टिंग वाइंडिंग, स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरा होता है रनिंग वाइंडिंग। दूसरा क्या होता है? रनिंग वाइंडिंग। तो यहाँ पर स्टार्टिंग वाइंडिंग और सेंट्रीफ्यूगल स्विच का उपयोग जो किया जाता है, तो जब हम मोटर को स्टार्ट करते हैं तो स्टार्टिंग के दौरान जब मोटर इस पचहत्तर परसेंट लगभग 75% जब वो स्पीड पकड़ लेता है, जैसे ही 75% स्पीड पकड़ लेगा, यह सेंट्रीफ्यूगल स्विच अपने आप क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। अगर ओपन नहीं होगा तो क्या होगा? अगर सपोज that मान लीजिए कि ओपन नहीं होगा तो क्या होगा, क्योंकि आपका सेंट्रीफ्यूगल स्विच सीरीज क्रम में जुड़ा होता है, अगर ओपन नहीं होगा सेंट्रीफ्यूगल स्विच तो लॉसेस क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। करंट जो आपका कुंडली से होकर के प्रवाहित हो रहा है उसमें लॉसेस क्या होंगे, बढ़ जाएंगे। वो 75% स्पीड प्राप्त कर लेने के बाद सेंट्रीफ्यूगल स्विच ओपन हो जाता है। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, A. Next question, pin vice, pin vice का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? पिन वाइस का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो पिन वाइस का प्रयोग पिन जैसी बहुत छोटी वस्तुओं को धारण करने के लिए किया जाता है, बहुत छोटी वस्तुओं को धारण करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक three phase squirrel cage induction motor, ठीक है, three phase squirrel cage induction motor, three phase squirrel cage induction motor को द्वारा आरंभ किया जाता है। तो देखिए थ्री फेज स्क्वायरल मोटर को डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर या स्टार डेल्टा दोनों से ही स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, दोनों से स्टार्ट किया जाता है। और स्टार्टर का कार्य क्या होता है? स्टार्टर एक तरह का सेफ्टी डिवाइस और दूसरा उसका महत्वपूर्ण कार्य होता है कि वह स्टार्टिंग करंट को कंट्रोल करता है। क्या करता है? स्टार्टिंग करंट को कंट्रोल करता है। और वही डीसी मोटर होता है, तो डीसी मोटर में क्या होता है कि डीसी मोटर को चलाने के लिए two point starter, three point starter, four point starter का उपयोग किया जाता है। और यह आर्मेचर के सीरीज क्रम में जुड़े प्रतिरोध के कारण वह स्टार्टिंग करंट का मान क्या करता है? कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर शुष्क सेल, ड्राई सेल में प्रयोग किया जाए, प्रयोग किए जाने वाला विद्युत अपघट्य मतलब इलेक्ट्रोलाइट के रूप में क्या किया जाता है? अमोनियम क्लोराइड। किसका उपयोग किया जाता है? अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है, अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। सॉरी सॉरी सॉरी, गलत गलत, ये तो आपका सोडियम क्लोराइड होगा, ये नहीं, अमोनियम क्लोराइड N H four C L किसका किया जाता है? एन एच फोर सी एल का। ये तो आपका सोडियम क्लोराइड हो जाएगा। और एन एच फोर पर कितना प्लस होता है? एन एच फोर और सी एल माइनस, ठीक है। तो एन एच फोर मतलब अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक विद्युत यानी एक इलेक्ट्रोड के ऊपर जमी सामग्री का द्रव्यमान होता है। जमी सामग्री का द्रव्यमान क्या होता है? तो विद्युत के परिमाण के समानुपाती और विद्युत के रासायनिक तुल्यांक के, विद्युत के परिमाण के समानुपाती और विद्युत के रासायनिक तुल्यांक के। यहाँ पर क्या होता है कि m बराबर होता है Z I T. M बराबर क्या होता है? Z I T. M क्या होता है? द्रव्यमान, Z रासायनिक तुल्यांक, I प्रवाहित धारा और T क्या होता है? समय। तो क्या हम I T के स्थान पर Q लिख सकते हैं? क्योंकि Q बराबर क्या होता है? I T. और यहाँ से M बराबर लिखना चाहें तो आप Z इंटू क्यू लिख सकते हैं। Z का मान निकालेंगे तो M अपान में क्या हो जाएगा? Q और Z। और यहाँ से आप चाहें तो रासायनिक तुल्यांक का मात्रक निकाल सकते हैं, तो क्या हो जाएगा? ग्राम और प्रति ये क्या हो जाएगा? कूलाम। तो रासायनिक तुल्यांक किसको कहा जाता है? Z को रासायनिक, रासायनिक तुल्यांक, रासायनिक तुल्यांक। तो इसका मात्रक क्या होता है? ग्राम प्रति कूलाम, ग्राम प्रति कूलाम। तो यह परिणाम के विद्युत परिमाण, विद्युत परिमाण के, विद्युत परिमाण और विद्युत रासायनिक तुल्यांक के क्या होता है? बराबर। ठीक है, नेक्स्ट, एक श्रृंखला परिपथ में, एक श्रृंखला परिपथ में मतलब सीरीज सर्किट, श्रेणी सर्किट में, ठीक है, श्रेणी परिपथ में कितनी दिशाओं में बहती हैं? एक ही होगा। क्यों? क्योंकि सीरीज करंट में करंट क्या होता है? समान, करंट का बंटवारा नहीं होता है, और वोल्टेज क्या होता है? असमान। वोल्टेज क्या होता है? असमान। और वही पैरेलल होता है तो पैरेलल में करंट क्या हो जाता है? असमान, और वोल्टेज क्या हो जाता है? समान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी स्थान के लघु परिपथ शॉर्ट सर्किट परीक्षण में, शॉर्ट सर्किट टेस्ट में, शॉर्ट सर्किट की स्थिति में मेगर पाठ्यांक का रीडिंग क्या होना चाहिए? देखिए, शॉर्ट अगर सर्किट आपका होता है, शॉर्ट सर्किट होगा तो उस टाइम क्या होता है कि करंट जो होगा, ठीक है, करंट का मान बढ़ जाता है। करंट का मान क्या होगा? बढ़ जाएगा। इसका मतलब कि शॉर्ट सर्किट में करंट का मान बढ़ना मतलब प्रतिरोध का मान घटना, और आइडियल रूप से कितना? जीरो। आइडियल रूप से कितना होगा? जीरो। और यदि यह ओपन सर्किट है, शॉर्ट सर्किट नहीं है, खुला परिपथ है, तो उस कंडीशन में प्रतिरोध क्या होता है? अनंत। ठीक है, प्रतिरोध क्या होगा? अनंत। तो यहाँ पर अगर मेगर में लघु लघु शॉर्ट सर्किट में स्थिति मेगर की इसका रीडिंग क्या होगा? तो शून्य होगा। शॉर्ट सर्किट में क्या होगा? शून्य होगा। तभी तो करंट ज़्यादा से ज़्यादा प्रवाहित होगा। शॉर्ट सर्किट में करंट का मान क्या होता है? शून्य होता है, तो उसमें करंट का मान क्या होगा? ज़्यादा होगा। और ओपन सर्किट में प्रतिरोध अनंत होता है और करंट का मान क्या हो जाएगा? जीरो। ओपन सर्किट होगा तो करंट का मान क्या होगा? जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्य क्षेत्रवाहक, मुख्य क्षेत्रवाहक यानी फ्लक्स और आर्मेचर प्रवाह फ्लक्स के प्रभाव को क्या कहा जाता है? आर्मेचर मुख्य क्षेत्र प्रवाह और आर्मेचर प्रवाह के फ्लक्स को क्या कहा जाता है? आर्मेचर रिएक्शन। क्या कहते हैं? आर्मेचर रिएक्शन कहते हैं, आर्मेचर रिएक्शन कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर दीप के लिए किस प्रकार के दीपों को प्रयोग करने के लिए वरीयता दी जाती है? एलईडी। किसको दी जाती है? एलईडी। इसका उपयोग क्या होता है, इसका सिंबल कैसे हम लोग बनाते हैं? ये आपका हो जाता है symbol LED plus minus. LED का फुल फॉर्म क्या होता है? एलईडी का फुल फॉर्म होता है light light emitting light emitting diode, light emitting diode, प्रकाश प्रकाश उत्सर्जक, प्रकाश उत्सर्जक डायोड, प्रकाश उत्सर्जक डायोड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, C R O, C R O का सही पूर्ण रूप मतलब सी आर ओ का फुल फॉर्म क्या होता है? सी आर ओ का फुल।